देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। आज के मुख्य समाचारों में हम जानेंगे कर्नाटक विधानसभा चुनाव से पहले पार्टी क्यों छोड़ रहे हैं बीजेपी विधायक। दिल्ली के बाद अब गुजरात में भी क्यों लगाए जा रहे हैं PM Modi के खिलाफ पोस्टर और भोपाल दौरे के दौरान क्यों रोकी गई PM Modi के स्वागत की तैयारियां। और अंत में हम जानेंगे अप्रैल महीने की शुरुआत से क्या हो रहे हैं बड़े बदलाव। फिलहाल वीडियो की शुरुआत से पहले एक नजर सुर्खियों पर। इंदौर में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ की गई नारेबाजी। यह नारेबाजी तब की गई जब सीएम चौहान मंदिर में घायलों का हालचाल जानने के लिए एप्पल अस्पताल में गए थे। रोड रेज केस में 10 महीने की जेल काटने के बाद आज रिहा हो रही हैं कांग्रेस नेता नवजोत सिंह सिद्धू। सिद्धू ने यह जानकारी खुद ट्वीट कर दी है। वारिस पंजाब दे के प्रमुख अमृतपाल सिंह की भागने में मदद करने वाला जोगा सिंह हुआ गिरफ्तार। बताया जा रहा है कि जोगा सिंह के मोबाइल के आधार पर ही पुलिस अमृतपाल की लोकेशन ट्रैक कर रही थी। उमेश पाल केस में अतीक अहमद को उम्र कैद की सजा होने के बाद बसपा प्रमुख मायावती ने उसकी पत्नी शाइस्ता अहमद को दिया बड़ा झटका। मायावती ने प्रयागराज में होने वाले मेयर चुनाव को लेकर शाइस्ता का टिकट काट दिया है। कर्नाटक के जेडीएस विधायक गौरी शंकर को हाई कोर्ट ने किया अयोग्य घोषित। बताया जा रहा है कि गौरी शंकर ने साल 2018 में फर्जी बीमा बॉन्ड के जरिए वोटर्स को लुभाने का काम किया था। बंगाल हिंसा पर बोले शुभेंदु अधिकारी, कहा पुलिस अपना काम नहीं कर रही, जिस वजह से हिंदुओं के घर तोड़फोड़ हो रहे हैं। कर्नाटक के पूर्व सीएम सिद्धरमैया के सामने भाजपा नेता येदियुरप्पा अपने बेटे को बना सकते हैं उम्मीदवार। बीते दिन शेयर बाजार ने मारी बड़ी छलांग। सेंसेक्स 1031 अंक की तेजी के साथ अट्ठावन हजार नौ सौ इक्यानवे पर बंद हुआ तो निफ्टी दो सौ उन्यासी बढ़कर सत्रह हजार तीन सौ उनसठ पर रुका। ये तो थी सुर्खियां। अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। कर्नाटक विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी को लगा बड़ा झटका। बीजेपी विधायक एन वाई गोपाल कृष्ण ने शुक्रवार को अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अब उनके बीजेपी में शामिल होने की प्रबल संभावनाएं जताई जा रही हैं, क्योंकि इससे पहले भी वो कांग्रेस में चार बार विधायक रह चुके हैं। गोपाल कृष्ण ने अपना इस्तीफा स्पीकर विश्वेश्वर हेगड़े को उनके कार्यालय पर सौंपा है। जानकारी के लिए बता दें कि इसके अलावा एक और विधायक हैं जिसने कांग्रेस में शामिल होने के लिए अपनी सदस्यता छोड़ दी है। छोड़ तो पुलिस भी नहीं रही मोदी के खिलाफ पोस्टर लगाने वालों को, क्योंकि अब PM Modi के गृह राज्य में भी उनके खिलाफ पोस्टर लगाना शुरू हो गए हैं। आइए देखते हैं गुजरात की ये रिपोर्ट। दिल्ली के बाद अब गुजरात में भी लगे PM Modi के खिलाफ पोस्टर। पोस्टर में लिखा है मोदी हटाओ देश बचाओ। पोस्टर लगाने वालों में आठ लोगों को गुजरात पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल ये पोस्टर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं द्वारा लगाए जा रहे हैं और इनकी जिम्मेदारी खुद गुजरात के आम आदमी पार्टी के चीफ असदुद्दीन गढ़वी ने ली है। गढ़वी ने बताया कि जिन्हें गिरफ्तार किया गया है वो हमारी पार्टी के कार्यकर्ता हैं और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। ये भाजपा की तानाशाही है। इससे यह साबित होता है कि भाजपा डर रही है।
आप चीफ ने आगे कहा कि बीजेपी चाहे जितना भी जोर लगा ले, लेकिन आम आदमी के कार्यकर्ता हमेशा लड़ते रहेंगे। लड़ने को तो दिल्ली में केजरीवाल की सरकार भी तैयार है कोरोना जैसी महामारी से, क्योंकि अब से दिल्ली सरकार कोरोना के बढ़ते केसों को देख सतर्क हो गई है। आइए जानते हैं कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर क्या है दिल्ली सरकार की तैयारियां। देश में कोरोना के बढ़ते हुए मामलों को लेकर दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने बुलाई बैठक। बैठक के बाद सीएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि दिल्ली में लोगों को कोरोना से डरने की आवश्यकता नहीं है, हम वायरस से लड़ने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। हमारे पास सरकारी लैब में 4000 टेस्ट करने की क्षमता है। इसके अलावा सात हजार नौ सौ छियासी बेड तैयार है। केजरीवाल ने आगे कहा कि दिल्ली में कोरोना केस एक पैटर्न की तरह बढ़ते हैं। मुंबई में केसों की संख्या बढ़ने से कुछ दिन बाद ही राजधानी दिल्ली में कोरोना के केस बढ़ते हैं, क्योंकि दोनों ही शहरों में इंटरनेशनल ट्रेवलर्स ज्यादा आते हैं। आज तो PM Modi भी खूब रहे हैं मध्य प्रदेश में और आज भी आ रहे हैं एक विशेष परियोजना का उद्घाटन करने। देखिए ये रिपोर्ट। PM Modi आज मध्य प्रदेश के भोपाल दौरे पर, इस दौरान इनके स्वागत की जो तैयारियां चल रही थी उन्हें कैंसिल करवा दिया गया है और रोड शो भी नहीं किया जाएगा, क्योंकि बीते गुरुवार को रामनवमी के दिन इंदौर के एक मंदिर में हादसे से 36 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। बता दें कि PM Modi आज मध्य प्रदेश की पहली वंदे भारत ट्रेन का उद्घाटन करेंगे। इस ट्रेन को कमलापति रेलवे स्टेशन से प्रधानमंत्री द्वारा हरी झंडी दिखाई जाएगी। हरी झंडी तो आज के बहुत सारे बदलावों में भी देखने को मिलेगी, क्योंकि 2022-23 का वित्त वर्ष खत्म हो चुका है और एक नए साल की शुरुआत हो रही है। आइए देखते हैं नए वित्त वर्ष की ये रिपोर्ट। आज से नया वित्त वर्ष 2023-24 शुरू हो रहा है और इस नए साल में बहुत से बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। आइए जानते हैं कुछ ऐसे बदलाव जिनका हमारी रोजमर्रा की जिंदगी पर काफी प्रभाव पड़ने वाला है। आज से इनकम टैक्स की नई कर व्यवस्था लागू कर दी गई है, जिससे रिबेट की लिमिट को 5 लाख से बढ़ाकर 7 लाख कर दिया गया है। इसके साथ ही नए टैक्स रिजीम में पचास हजार रुपए का स्टैंडर्ड डिडक्शन भी शामिल कर दिया गया है। आज से केवल 6 अंक वाले हॉलमार्क सोने के आभूषणों की बिक्री होगी। इसके अलावा हीरो मोटोकॉर्प की गाड़ियों की कीमतों में 2% तक की वृद्धि हो गई है। आज से प्रधानमंत्री वय वंदना योजना भी बंद कर दी गई है। इस योजना के तहत 60 साल या उससे अधिक उम्र के लोग एक मुफ्त राशि जमा करके अपने लिए पेंशन योजना का इंतजाम कर सकते थे। महिलाओं के लिए 1 अप्रैल से महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट योजना लॉन्च की गई है। इस योजना के तहत महिलाएं 2 साल के लिए अधिकतम 2 लाख रुपए जमा कर सकेंगी, जिससे महिलाओं को बत्तीस हजार रुपए तक का फायदा होगा। इस महीने की शुरुआत से pain killers, anti infectives, antibiotics और दिल की बीमारियों से संबंधित दवाइयां भी महंगी हो रही हैं, जिससे आम आदमी की रोजमर्रा की लाइफ पर काफी प्रभाव पड़ने वाला है।